असलाम लेकुम वेलकम टू माई चैनल हम बनाने जा रहे हैं मुहरी का डीजाइन देखिए धाय धाय इंच के उपर मैं निशान लगा रही हूँ और देखना मैंने लगा लिए निशान अब इसके उपर हमें टेढ़ी लाइने लगाना है ऐसे लाइने लगा लेंगे हम अब इधर साइड लगाएंगे बस हमें डब्डी बनाना है मैं लाइने लगा के आपको दिखा रही हूँ अगर आप चाहें तो लाइनों को बगेर वे काम तो लाले जल जाएगा ये मैं उनके लिए लगाती हूँ जिनको सिलाई करना विल्कुल भी नहीं आती जो नए नए सीखने वाले हैं जो बिगनर है ये मैंने सिलाई लगा लिए अब दूसरी साइड में हम लगाएंगे सिलाई ऐसे ही देखना लगा लिए हमेने सलाई यह अब इसकी बीच में हमें डिजाइन बनाना है यहां पर ऐसे हमें निशान लगाना है ऐसे निशान लगाएंगे हम अब इस निशानों के उपर ही हमें सिलाई लगाना है अब इधर तरफ बनाएंगे हमें इसे ही जैसे उधर बनाएं वैसे ही इधर डिजाइन बनेगा सेंग अग्याइज देखना मैंने बना लिया डिजाइन बना लिया यह जो निशान लगाया थे उसके उपर सारा कंप्लीड कर लिया अब इसके बीच में हमें डिजाइन बनाना है सीधी लाइन लगाएंगे पहले सारी मुहरी के उपर दर्मियान में बीच में इसके सीधी लाइन लगा ली हमने अब इधर छोटी सी गोल पत्ती सी बनाएंगे यह बना लिया हमने सब पत्तियां बना लिया अब इसके उपर सलाई बना लिया यह मैंने बना लिया है इसके में च्छोटी सी लाइन लगाएंगे दो टांके की लाइन अब सिलाई लगाएंगे इसके बिश में से लाइना है देखना हम है आप आन्दाजे के लिए बस ऐसे सिलाई लगाना है हमें सिलाई के उपर से ही सिलाई को वापस लाएंगे इधर उदर को नहीं लेके जाना सिलाई दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पे नहीं आए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना साथ ही साथ बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देना ता जो मैं वीडियो डालती हूँ इसकी नोडिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके जैसे उस डबी में बनाई वैसे ही पूरी मुहरी पे हमें डीजाइन बनाना है वैसे ही एक पेर का फासला छोड़ते हुए सिलाईयों के उपर से हमें सिलाई को लेके जाना है जो साइड के उपर से जाते हैं हम अगर हम इदर उदर से जाएंगे तो हमारा डीजाइन जो बनेगा बीच में वो खराब हो सकता है एसे ही दूसरी तरफ बना लेंगे सारी मुहरी के उपर हमें इसे ही बना लेंगे देखने ये बनके आप त्यार हो गया है रेडी हो गया अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे पसंद आए तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर करे मिलते हैं अगली वीडियो में असलाम अलेकुम